जहिन दोस्तों कैसे आप सब दोस्तों आज के वीडियो में हम महाराष्ट्रा राज्ये के एक और मुख्य रेलवे स्टेशन कोलापूर के बारे में जानेंगे और साथी साथ हम बात करेंगे यहां से चलने वाली सभी ट्रेनों की इस वीडियो की रिक्वेश्ट की है जीवन कटारे ने जानेंगे दोस्तों इस रेलवे स्टेशन की पूरी जानकारी बने रही हमारे साथ देखते रहिए Da Rail Knowledge दोस्तों कोलापूर रेल्वे स्टेसन जिसे च्छत्रपती साहू महाराज टर्मिनस कोलापूर के नाम से भी जाना जाता है कोलापूर महाराश्टर राज्य का एक शहर है जो दार्मिक और इतियासिक द्रश्टी से महतोपुर्ण है इसलिए यहां पर बड़ी संख्या में प्रियाटक आते हैं कोलापूर प्रकर्ती, इतियास, संस्कर्ती और आध्यत्म से रूबरू करवाता है मुख्य आकर्शन में यहां का महालक्षमी मंदिर जिसे अंबा देवी के रूप में भी जाना जाता है जिसे सात्वी श्यताबदी में चाकूल्य शाशक करण देव ने बनवाया था इसके अलावा नया महल, छत्रपती सहु महराज संग्राल्य, पन हाला किला, कासी विश्वेश्वर मंदिर, दाजीपूर अभ्यारण, आधी यहां के मुख्य स्थान है ओद्योगवा व्यापार में भी यह शहर दुनिया भर में जाना जाता है कोलापूर रेल्वे स्टेशन कोलापूर वैस के आसपास के छेतर को रेल सेवा मोहिया करवाने वाला स्टेशन है, जिसका निर्मान सन 1886 में हुआ था यह मध्य रेलवे का स्टेशन है जो पूने रेलवंडल में आता है इसका स्टेशन कोड है SCSMT KOP और इसकी समुदरतल से उंचाई है 536.72 मिटर यह रेलवे स्टेशन फ्रेट यार्ड रेलवे स्टेशन है जहां पर 3 प्लेटफोर्म बने वे हैं और शायद 4 वे 5 प्लेटफोर्म का निर्मान जारी है कोलापू रेलवे स्टेशन मिरज कोलापू रेलवे लाइन पर है जहां का विदूती करण हो चुका है यह रेलवे स्टेशन देश के लगबग सभी बड़े शेहरों से जुड़ा हुआ है 19 जोड़ी ट्रेनें कोलापूर से रवाना होकर यहीं पर अपनी यात्रा को पूरा करती है जिसमें 12 मेल एक्सप्रेस, 5 DMU और 2 सुपर फास्ट ट्रेन है और अगर दोस्तों इन ट्रेनों की हम बात करें तो इसमें हैं 71,420 कोलापूर पूने डेमू यह ट्रेन रोजाना सुबह 4 बस कर 45 मिनट पर कोलापूर से पूने के लिए रवाना होती है 11 304 कोलापूर मनुगुरू एक्सप्रेस यह ट्रेन भी रोजाना चलने वाली डेली ट्रेन है जो हर दिन सुबह 7 बस कर 35 मिनट पर रवाना होती है 11.30 कोलापूर चत्रपती सिवाजी महराज टर्मिनस मुंबई कोईना एक्सप्रेस यह कोईना एक्सप्रेस भी रोजाना सुबह 8 बस कर 5 मिनट पर मुंबई के लिए कोलापूर से खुलती है 12.147 कोलापूर हजरत निजामुदिन दिल्ली सूपरपाश्ट यह ट्रेन अफ्ते में एक दिन चलने वाली साप्ताइक ट्रेन है जो हर मंगलवार सुबह 9 बच कर 5 मिनट पर कोलापूर से रवना होती है 71.422 कोलापूर मिरज डेमो यह डेमो ट्रेन रोजाना सुबह 10 बस कर 50 मिनट पर मिरज के लिए खुलती है 17.416, कोलापूर तिरुपती हरिप्रिया एक्सप्रेस यह ट्रेन भी रोजानों सुबह 11 बस कर 30 मिनट पर कोलापूर से आंधरा परदेश के तिरुपती के लिए रवाना होती है 11.50, कोलापूर एहमदाबाद एक्सप्रेस यह एक सब्ताइक ट्रेन है जो हर शनीवार को दोफेर 12 बस कर 20 मिनट पर एहमदाबाद के लिए रवाना होती है 11.404, कोलापूर नागपूर एक्सप्रेस यह एक बाई वीकली ट्रेन है जो हफते में दो दिन हर सोमवार और शुकरवार को दोफेर 12 बस कर 20 मिनट पर नागपूर के लिए रवाना होती है 16.590, कोलापूर केसर बैंगलूरू सिटी रानी चेनमा एक्सप्रेस यह ट्रेन रोजाना चलने वाली डेली ट्रेन है जो दोफेर 2 बस कर 5 मिनट पर कोलापूर से बैंगलूरू के लिए रवाना होती है 11.49, कोलापूर गोंदिया महराश्ट्रा एक्सप्रेस यह ट्रेन भी रोजाना कोलापूर से गोंदिया के लिए चलती है जो दोफेर 3 बस कर 30 मिनट पर यहां से रवाना होती है 11.49 कोलापूर गोरखपूर लिंक एक्सप्रेस यह लिंक महराष्ट्रा एक्सप्रेस के साथ बनता है जो रोजाना दोफेर 3 बस कर 20 मिनट पर रवाना होती है 71.430 कोलापूर 17 डेमू यह ट्रेन रोजाना शाम 4 बस कर 50 मिनट पर 17 के लिए खुलती है 71.424 कोलापूर सांगली डेमू यह ट्रेन रोजाना शाम 6 बस कर 35 मिनट पर सांगली के लिए खुलती है 77.412 कोलापूर चत्रपती सिवाजी महराज ट्रमिनस मुंबई महलक्षमी एक्सप्रेस यह ट्रेन रोजाना रात 8 बस कर 30 मिनट पर कोलापूर से रवाना होकर मुंबई CSMT तक जाती है 71.418 कोलापूर मिरज डेमू जो रात 9 बस कर 30 मिनट पर मिरज के लिए खुलती है रात 10 बस कर 50 मिनट पर रवाना होती है 22.134 कोलापूर सोलापूर सुपरफास्ट यह ट्रेन भी रोजाना चलने वाली ट्रेन है जो रात 11 बस कर 30 मिनट पर सोलापूर के लिए रवाना होती है 11.45 कोलापूर धनबाद दिक्षा भूमी एक्सप्रेस यह ट्रेन सब्ता में एक दिन चलने वाली ट्रेन है जो हर गुरुवार को रात के 11 बस कर 45 मिनट पर धनबाद के लिए रवाना होती है और 11.416 कोलापूर बिदर साप्ताइक एक्सप्रेस यह ट्रेन भी अफ़ते में एक दिन हर बुद्वार को रात के 11 बस कर 55 मिनट पर बिदर करनाटका के लिए रवाना होती है तो दोस्तों ये थी कोलापूर एलवे स्टेशन और यहां से चलने वाली ट्रेनों की छोटी सी जानकारी दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक बए शेयर करना नहीं बूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं बूलें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद कर दो जाए हैं अगले भी नहीं भी नहीं बूलें